Welcome to study channel, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर। बात करेंगे LT Grade की नई शिक्षक भर्ती के बारे में। इस साल दोस्तों 2024 में LT Grade की शिक्षक भर्ती होनी है। आप लोग ये बिल्कुल मानकर चलिए और अपनी तैयारी को तेज़ कर दीजिए। पिछली भर्ती LT Grade की 2018 में आई थी दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर, और अब फिर से 2024 में एक नया विज्ञापन इसका आना है। फिलहाल आचार संहिता है, अभी विज्ञापन नहीं आएगा। पूरा शासन प्रशासन चुनाव में व्यस्त है, लेकिन चुनाव के बाद आपका विज्ञापन आने वाला है। ये जानकारी निकल कर आ रही है। चुनाव के बाद भर्तियों की भरमार होगी। प्रश्न पत्रों की सुरक्षा एक बड़ी चुनौती है, जब से R O R O दो हज़ार तेईस प्री एग्जाम लीक हो गया था। जून से दिसंबर तक यूपीपीएससी को डेढ़ दर्जन परीक्षाएं कराना है, जिसमें आर ओ आर ओ दो हज़ार तेईस का प्री एग्जाम है, पीसीएस 2024 का प्री एग्जाम है, अन्य भी बहुत सारी परीक्षाएं हैं। साथ ही साथ कुछ नए विज्ञापन निकलेंगे और इनकी भी परीक्षाएँ इसी बीच में कराई जाएंगी। खबर है कि LT Grade और खंड शिक्षा अधिकारी समेत सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा भर्ती, राजकीय डिग्री कॉलेजों में असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाएगा। आपने देखा होगा इसी साल यूपीपीएससी का जो एग्जाम कैलेंडर आया था 2024 वाला, उसमें साफ साफ मेंशन था LT Grade के बारे में। हालांकि आर ओ आर ओ परीक्षा लीक होने की वजह से एग्जाम कैलेंडर डिस्टर्ब हो गया यूपीपीएससी का। LT Grade के बारे में एग्जाम कैलेंडर में बताया गया था कि ये भर्ती आनी है, इसके लिए बहुत सारी डेट्स को भी आरक्षित किया गया था, लेकिन ये भी बताया गया था कि समकक्ष अर्हता का मामला है, ये क्लियर होते ही हम विज्ञापन जारी कर देंगे। अभी हाल ही में छात्र यूपीपीएससी पर भी पहुंचे हुए थे, वहां से भी ये जानकारी निकल कर आई कि समकक्ष अर्हता वाला मामला बहुत ही जल्द क्लियर हो जाएगा और उसके बाद ये लोग विज्ञापन निकालेंगे। पदों के संख्या की बात करें तो लगभग आठ से नौ हज़ार इसमें पद होने वाले हैं, अच्छे खासे पद होंगे। तो आप लोग दोस्तों बिल्कुल सीरियस होकर अपनी तैयारी करिए। आयु सीमा LT Grade में 21 से 40 साल मांगी जाती है। अपर एज लिमिट में कैटेगरी वाइज छूट मिलेगा जो उत्तर प्रदेश के छात्र होंगे। Exam Pattern में इस बार बदलाव देखने को मिलेगा और इसमें प्री और मेंस इस बार लिया जाएगा। इंटरव्यू पहले भी नहीं था, अभी भी नहीं होगा। सबसे इम्पॉर्टेंट LT Grade को लेकर जो सवाल है वो है योग्यता, यानी कि जो न्यूनतम अर्हता है वो क्या है, शैक्षणिक क्वालिफिकेशन। तो बीएड यहाँ पर मांगा जाता है, ये आप बात समझिएगा। ग्रेजुएशन और बीएड न्यूनतम योग्यता है LT Grade का। यहाँ से जो शिक्षक नियुक्त होते हैं वो राजकीय विद्यालयों में कक्षा नौ दस में पढ़ाते हैं और सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी मांगा जाता है ग्रेजुएशन का। तो बात को आप समझिएगा कि जिस विषय की भर्ती होगी उसी विषय से आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए और फिर आपका बीएड होना चाहिए। बीएड को लेकर कोई भी टेंशन नहीं रहता है कि आपने बीए में क्या पढ़ा है, ठीक है, बस आपके ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट देखे जाते हैं। कुछ विषयों में इंटर में भी एक विषय मांगा जाता है, जैसे हिंदी हुआ।
तो ये है दोस्तों 2018 का LT Grade का नोटिफिकेशन जो यूपीपीएससी ने जारी किया था। और आप इसमें देख लीजिए सबसे पहले किन किन विषयों की भर्ती आई थी। तो Hindi, English, maths, science, social science, computer, Urdu, biology, Sanskrit, art, music, commerce, physical education, home science और एग्रीकल्चर। यहाँ पर मेल और फीमेल की अलग अलग सीटें होती हैं, ये आप देख सकते हैं। ये मेन ब्रांच यानी मेल के लिए सीटें हैं और इसके बाद आपको फीमेल की भी सीटें यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। फीमेल में चौवन सौ चार सीट थी, मेल में पाँच हज़ार तीन सौ चौंसठ, दोनों जोड़ेंगे तो दस हज़ार सात सौ अड़सठ सीटें हो जाएंगे। पिछली बार की भर्ती में बहुत सारी सीटें रिक्त रह गई थी, जो न्यूनतम अर्हतांक था उसको छात्र पास नहीं कर पाए थे और उन सीटों को भी अग्रणित यानी अगली भर्ती में जोड़े जाने के लिए कहा गया था। यदि वो भी सीटें ऐड होती हैं तो काफ़ी अच्छे खासे पद इस बार हो जाएंगे। योग्यता मैं आपको एक बार दिखा दूं शॉर्ट में। तो सबसे पहले हिंदी की बात करते हैं, मेन हो या वुमन हो योग्यता तो वही रहती है। तो यहाँ पर मांगा जाता है bachelor degree with Hindi as a subject, यानी कि आपका जो स्नातक है वो हिंदी विषय से होना चाहिए। और देखिए यहाँ पर एक और कंडीशन है कि इंटरमीडिएट में संस्कृत विषय आप पढ़े होने चाहिए और आपका होना चाहिए बीएड। तो एलटी हिंदी के लिए जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है उसमें इंटर में आपका संस्कृत होना चाहिए, ग्रेजुएशन आपका हिंदी से होना चाहिए और बीएड होना चाहिए, तो आप एलटी हिंदी के लिए एलिजिबल रहेंगे। तो यही जो संस्कृत की अनिवार्यता है इंटरमीडिएट में, इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा विवाद हो जाता है कई बार। बहुत सारे अभ्यर्थी जिनका इंटर में संस्कृत नहीं था उन्होंने भी फॉर्म भरा, वो चयनित हो गए, बाद में मामले कोर्ट वगैरह में भी गए थे लेकिन राहत नहीं मिली थी। इंटर में संस्कृत मांगा ही गया था, जबकि टीजीटी हिंदी में ऑप्शनल रखा जाता है। इंग्लिश की बात करते हैं तो इंग्लिश में सिंपल है, आपका बैचलर विथ इंग्लिश लिटरेचर होना चाहिए और बीएड होना चाहिए। यहाँ पर इंटर वगैरह में कुछ भी नहीं मांगा जाता है। ऐसे ही मैथ्स है, आपका मैथ्स से ग्रेजुएशन और बीएड होना चाहिए, यानी कि बीएससी आपका मैथमेटिक्स में है, बीएड है तो आप आराम से एलिजिबल रहेंगे। साइंस की बात करें तो bachelor degree with physics and chemistry as a subject in graduation और फिर बीएड, तो आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री होना चाहिए बीएससी में और फिर आपका बीएड होना चाहिए। सोशल साइंस की बात करें तो आप समझिएगा कि history, geography, political science and economics, इन चार में से दो विषय आपके ग्रेजुएशन में हो और आपका बीएड हो तो आप एलिजिबल रहेंगे। बात करें कंप्यूटर का तो आपका बीटेक या बीई होना चाहिए, लेकिन कंप्यूटर साइंस में ही, या फिर आपका बीएससी है कंप्यूटर साइंस में, या फिर आपका बीएससी है कंप्यूटर एप्लीकेशन में, या फिर बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन या bachelor degree with A level course from NIELIT है तो भी आप एलिजिबल हैं, लेकिन बीएड आपका लगेगा कंप्यूटर टीचर के लिए भी, ये आप समझते रहिएगा। उर्दू की बात करें तो ग्रेजुएशन आपका उर्दू विषय में होना चाहिए, यानी कि स्नातक में एक विषय आपका उर्दू है और फिर आपका बीएड है तो आप एलिजिबल रहेंगे।
बायोलॉजी के लिए ग्रेजुएशन में जूलॉजी और बॉटनी मांगता है और फिर बीएड आपका लगता है। तो ये मैंने एक शॉर्ट इन्फॉर्मेशन दिया सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन पर। बाकी आपके जो भी डाउट होंगे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं बिल्कुल डिटेल में एक अलग से पूरा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन पर ही वीडियो बना दूंगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न बच्चों को रहता है। संस्कृत का भी देख लेते हैं तो आपका graduation Sanskrit as a one subject होना चाहिए, यानी कि आपके स्नातक में संस्कृत एक विषय के रूप में आपने पढ़ा है और बीएड आपका है तो आप एलिजिबल रहेंगे। यहाँ पर इंटर वगैरह में कुछ नहीं मांगा जाता है कि आपका संस्कृत ही हो या हिंदी हो, कुछ भी नहीं, बस स्नातक में संस्कृत आप पढ़े होने चाहिए। आर्ट की बात करें तो आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए आर्ट विषय में या फाइन आर्ट में और बीएड तो आप एलिजिबल हैं। म्यूज़िक की बात करें तो आपका बैचलर डिग्री म्यूज़िक में होना चाहिए या फिर कुछ और भी यहाँ पर ऑप्शन है और बीएड है। कॉमर्स की बात करें तो आपका बैचलर डिग्री कॉमर्स में यानी बीकॉम है और बीएड है तो आप एलटी कॉमर्स से आवेदन करेंगे। फिजिकल एजुकेशन की बात करें तो आपका बैचलर डिग्री किसी भी फील्ड में है और आपका बीपीएड है तो आप एलिजिबल हैं। यहाँ पर बैचलर डिग्री आपका बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, बीटेक हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। बीपीएड आपने किया है तो आप एलिजिबल हैं। यहाँ पर बीएड नहीं मांगा जाता है। होम साइंस के लिए आपका बैचलर डिग्री होम साइंस में और फिर बीएड होना चाहिए। इसी प्रकार से एग्रीकल्चर या हॉर्टिकल्चर के लिए भी मांगा जाता है। तो ये कुछ जानकारी थी आप सभी लोगों के लिए। एलिजिबिलिटी आप अच्छे से समझ लीजिएगा। आयु सीमा इक्कीस से चालीस साल मैंने आपको बताया ही। इसके अलावा आपके कोई भी सवाल हो, डाउट हो तो लिखिए कमेंट सेक्शन में, आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.